हेलो फ्रेंड्स, आपका Sunita Homemade Recipes में स्वागत है। आज हम बनाएँगे Leftover roti से, यानी कि बची हुई रोटी से बच्चों का favourite food, Chinese food, noodles भी कह सकते हो आप इसको, रोटी के noodles. इसके लिए क्या करना है, आपने दो तीन रोटियाँ ले लेनी है, बाकी आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग लेना जितनी आप बनाना चाहते हो। मैंने दो रोटी ली है। अब इसको अपने इस ढंग से काट लेना है कैंची से, बिल्कुल लंबी लंबी और पतली पतली स्ट्रिप्स। ऐसे दो सारी रोटी को आपने काट लेना है लंबा लंबा। अब आपने कढ़ाई में ऑयल ले लेना है। ऑयल आप जो भी यूज़ करते हो घर में वही ले सकते हो। और उसमें क्यूमन सीड्स ऐड कर देने हैं और साथ में आप राई भी ऐड कर सकते हो अगर आपके पास है। और साथ में गार्लिक ऐड कर देना चॉप्ड। गार्लिक इसमें ज़रूर से डालना, क्योंकि जितने भी चाइनीज़ food बनते हैं उसमें गार्लिक की क्वांटिटी बहुत अच्छी डाली जाती है। अब इसमें आपने क्या करना है, कटा हुआ प्याज डाल देना है। इसको हल्का सा रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं भूनना, ब्राउन नहीं करना आपने इसको। फुल गैस पे, यानी कि आपने जो फ्लेम है फुल रखनी है, उस पर आपने हल्का सा इसको भून लेना ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसमें आपने टमाटोज़ ऐड कर देने हैं। प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब इसमें हमने शिमला मिर्च ऐड कर दी है, कैप्सिकम। बाकी आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल है घर में, जैसे गाजर डाल सकते हो इसमें, बीन्स डाल सकते हो इसमें, पत्ता गोभी है वो भी डाल सकते हो। जो भी आपके पास अवेलेबल है वो ऐड कर सकते हो। जो आपको नहीं पसंद है इसमें से वो स्किप कर सकते हो आप। अब आपने क्या करना है, हल्का सा नमक, क्योंकि नमक हम सॉसेस डालेंगे बाद में उसमें भी होगा, तो इसलिए नमक कम डालना और थोड़ी सी, बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी डालना आप इसमें। इसको ऐड करके मिक्स कर देना आप। और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको एक दो मिनट के लिए कवर करके रख देना ताकि जो टमाटर है हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अब इसको चेक करते हैं, टमाटर हमारा भुन चुका है। अब इसमें हम सॉसेस ऐड करते हैं। सबसे पहले टमाटो केचप डालना, करीब दो चम्मच टमाटो केचप डाल देना आप। उसके बाद करीब एक चम्मच हम ग्रीन चिली सॉस डालेंगे। और साथ में एक चम्मच के करीब हम रेड चिली सॉस डालेंगे इसमें। इसलिए हमने नमक थोड़ा सा पहले कम डाला था क्योंकि इन सॉसेज में भी नमक होता है। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अगर आपके पास कोई noodles मसाला है, वो किसी भी ब्रांड का हो, वो एक चम्मच डाल देना। अगर नहीं भी है तो हल्का सा गरम मसाला डाल देना।
अब इसमें जो हमने रोटी की स्ट्रिप्स काट के रखी थी noodles की तरह, वो ऐड कर देनी है सारी। और ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए हमारा tasty एंड healthy जो Leftover roti se noodles है जो तैयार हो चुके हैं, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, फेवरेट, और साथ में जो healthy भी हैं। कमेंट करके बताना प्लीज़ recipe आपको कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना एंड लाइक करना। Thank you.